तो कैसे हो मेरे प्याज़े दोस्तों मैं सुभ आपका दोस्त और यह है मेरा चैनल टू टेक्निक दोस्तों मैं आप सब के लिए कुछी डेसिपी के ऊपर एक मिनी ब्लॉग वीडियो लाया हूं दोस्तों यह प्याज़ी है प्याज के पकोड़े का रेसिपी बहुती वैतरीन रेसिपी है आप इसको घर में इजली बना के खा सकते हैं पहले आपको प्याज काटना पड़ेगा बारिक प्याज छोड़ोटे पीस में उसके बाद आपको हरीमिच काटना पड़ेगा बारिक इसके बाद आपको बेशन लेना पड़ेगा बेशन उसमें मिक्स करना पड़ेगा इसके साथ इसके बाद हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा जूरा पाउडर उसके बाद आपको इसमें थोड़ा नमक ढ़लना पड़ेगा हलका सा पहले अच्छे से मिला लेना इसको उसके बाद इसमें पाई ढान ला है इसमें आपको ज्यादा पानी नहीं देना है आप दे सकते हैं कैसे मैंने पाई दिया है इसमें आहीं हिसाब से पाई देना और पाई देंकर एक पाई से मिला लेना है अब ही क्या करना है कड़ी ले लेना करके और उसमें तील गरम कर लेना एक दमाद lounge कर तिल में छोड़ना है, जिसमें छोड़ना है, देश सकते हैं आप इन पकोड़ों को दोनों साइट से डीफ फ्राइ कर लेना है, और जब यह डीफ फ्राइ हो जाएगा, तो इनका कलर डार्क ब्राउंड हो जाएगा, उसके बाद इसको आपको तेल से बहार निकालना है, दीरे जीरे आप देश सकते हैं कैसे में पकोड़ों को पल्टा रहा, दोनों साइट डीफ फ्राइ कर रहा, कर दोनों साइट और नों समाना है, तो हो जीरे हो जाएगा, अक्यों साइट ब्राक अपको vara जेजा को इस्थारद कर अई कर बाल जीरे हो जैंसे kokड़ों को पीबाएगा, दीरे भीफ दिस समता है में जे upside-ओ टाइडómo時 यह इंडियन रेसिपी बहुत ही अच्छा रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी है डिलिसेश रेसिपी है इसलिए आप घर में इसको बना सकते हैं कम इंग्रीडिन्स से इन पकोड़ों को आप घर में आने से और ने तो आप खुद भी बना के खा सकते हैं चाय के साथ या सॉस के साथ बहुत ही इजी टू मेक रेसिपी है दोस्तों आप दे सकते हैं पकोड़ा डिफ्राई हो गया दोनों साइट से और इसका कलर भी डाक ब्राउंड आ चुका है अभी आपको एक टेट में इन पकोड़ों को निकाल लेना है तेल से झाल यह पकोड़ा बहुत ही क्रंची बनाया है और बहुत ही टेश्टी बनाया आपको दिखा रहा हूं है इस पकोड़ों को थोड़के बीच से कितना सॉफ्ट बनाया है आप इसको घर में बैटके इजली बनाया के खा सकते है ए पकोड़ा अच्छे से प्लेट बनायाऊ है उसके बाद आपको आफ्वरेच्ट चाटमसली लेना है उसको थोड़ा सञा पाझ़ हो अश्ट असव्रा सब्सक्राइ के लिए एक बहुत अच्छे टेश्ट आएगा जि kanar लुट को थोड़ा नामक्भिश्चय सब्सकिदा अगर आपको उसके पर निंबो को राज छिड़कना है तो निंबो को राज भी छाएगा तो पुम्मीद करता हूं आप सबको यह जैसे भी बहुत पसंद आएगा दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पहनद आया तो प्लीज जाके ममें वीडियो को लाइक कर दिजे, में चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और नोटिशेन बेल को भी दवा दिजे सबसे पहले में वीडियो को देखने के लिए आप सब का दिन सुभ रहे है, फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में टाटा बाई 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 चेक केर